हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका फिर से एक नए video में। दोस्तों आज के video main हम आपको baggy pant की कटिंग सिखाएंगे और साथ ही साथ हिप के हिसाब से लटक निकालना सिखाएंगे, तो वीडियो को पूरा देखना। चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमने कपड़े को डबल फोल्ड करके उल्टा बिछा दिया है। अब हम इसको अच्छी तरह से एडजस्ट कर लेंगे। ये हमने इसको एडजस्ट कर लिया है। अब हम ऊपर की तरफ से एक सीधा मार्क लगा देंगे। यहाँ से हम सीधा मार्क लगा देंगे। अब इस वाले मार्क से हमें लंबाई का मार्क लगाना है। ये दोस्तों हमारा नाप है, इसके हिसाब से हम कटिंग करेंगे। यहाँ से हम लंबाई का मार्क लगा देंगे। लंबाई का मार्क हम अभी फिक्स लगाएंगे। ये हमने लंबाई का मार्क लगा दिया है दोस्तों। अब दो इंच हमें मोहरी मोड़ने के लिए इसमें ऐड करना है। वही मार्क हम इस तरफ भी कॉपी कर लेंगे, लंबाई का और प्लस इसमें दो इंच एक्स्ट्रा मोहरी मोड़ने के लिए। अब दोस्तों हम इसकी लटक निकालेंगे हिप के हिसाब से। इसके लिए हमें हिप का चौथाई भाग निकालना है। जो हमारा हिप का चौथाई भाग निकलता है उसमें हमें एक इंच ऐड कर लेना है और मार्क लगा देना है, क्योंकि इसमें यह baggy pant है इसलिए इसमें लटक थोड़ी लूज ही आएगी। अगर नैरो टाइप का होता तो हम हाफ इंच इसमें से कम कर लेते। इस तरह से दोस्तों हम मार्क को सीधा कर लेंगे। दोस्तों वीडियो को पूरा देखना अगर सीखना है तो। अब दोस्तों यहाँ से हमें पहले डेढ़ इंच पे एक मार्क लगा देना है, फिर हम इसमें जांघ का हाफ करेंगे। इधर से जितनी हमारी जांघ है उसका हमें हाफ करके मार्किंग कर लेना है। फिर इसका सेंटर निकाल लेना है और इसको भी यहाँ पर मार्क लगा देना है। यहाँ पर भी हम इस मार्क को कॉपी कर लेंगे इस तरह से। अब हम इस वाले मार्क को सीधा कर लेंगे इस तरह से। ये दोस्तों हमारी मार्किंग हो चुकी है। अब हम इसमें प्लेट का मार्क करेंगे। पहले हम सवा इंच पे एक मार्क लगा देंगे इस वाले मार्क से।
और डेढ़ इंच हम इसमें गैप छोड़ देंगे और फिर से एक इंच पे मार्क लगा देंगे। ये दोस्तों हमारी प्लेट का मार्क हो चुका है। अब हम इसमें कमर का मार्क लगाना है। पहले हम इस तरह से प्लेट को मिला लेंगे। इस तरह से हम प्लेट को मिला लेंगे। यहाँ से जिसे हमने मार्क लगाया है उसी तरह से। अब यहाँ से हमें कमर का चौथाई भाग करके उसमें एक इंच जड़ कर लेना है और जो निकलता है उसका मार्किंग हमें यहाँ पे कर लेना है। ये दोस्तों हमारी प्लेट का मार्किंग हो चुका है। अब दोस्तों हमें इस वाले मार्क को सीधा कर लेना है इधर से। अगर ज़्यादा राउंड आता है तो हमें जांघ की साइज़ को थोड़ा बड़ा लेना है। इसमें हमें साइज़ थोड़ी बढ़ानी पड़ेगी। वो हम किस तरह से बढ़ाएंगे वो आप देखेंगे आगे। पहले हम यहाँ पे सेंटर वाला मार्क को कॉपी करके मोहरी का हाफ कर लेंगे। अगर बारह इंच मोहरी है तो तीन तीन इंच लगा के हम इसमें मार्किंग करना होता है। इस तरह से हम इसमें मार्क लगा देंगे। अब यहाँ से हमें सीधा शेप देना है इस तरह से। ये हमने इसकी जांघ की साइज थोड़ी बढ़ा ली है। यह देखिए, यहाँ से हमें थोड़ा राउंड वाला शेप दे देना है इस तरह से। यहाँ पर भी हम इस तरह से गोलाई दे देंगे। अब दोस्तों हम इसमें जेब का मार्क लगाएंगे। पहले हम डेढ़ इंच पे मार्क लगाएंगे ऊपर की तरफ से, फिर छः इंच पे मार्क लगाएंगे। ये दोस्तों हमारी जेब का ड्राइंग हो चुकी है। अब दोस्तों हम इसको ड्राइंग के हिसाब से कटिंग कर लेंगे। हमारी ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है। अगर ना समझ आए तो आप दूसरी भी वीडियो हमारे चैनल पर है, जाके देख लेना। इस तरह से हम मार्किंग के हिसाब से काट लेंगे। दोस्तों जहाँ जहाँ हमारे सभी मार्क है वहाँ पे हम कट लगा देंगे ताकि बाद में कोई दिक्कत ना हो। इस तरह से।
अब इसमें से हम बैक कटिंग करेंगे। ये हमने कपड़े को बिछा लिया है। अब इस पर हम फ्रंट को बिछा देंगे इस तरह से और अच्छी तरह से हम एडजस्ट कर लेंगे। ये देखिए दोस्तों, हमने फ्रंट बिछा दिया है। अब यहाँ से हमें इस वाले मार्क को सीधा कर लेना है, मोहरी वाले मार्क को, और इस वाले मार्क को भी हम सीधा कर लेंगे और यहाँ से भी हमें इसको सीधा कर लेना है। ये दोस्तों हमारा मार्क सीधे हो चुके हैं। अब यहाँ से हमें कमर का चौथाई भाग प्लस एक इंच पे मार्क लगा देना है। ये हमने लगा दिया है। अब ढाई इंच हमें इस, इसमें एक्स्ट्रा रखेंगे। अगर आप चाहें तो ज़्यादा कम कर सकते हैं। यहाँ से भी हम डेढ़ इंच वाले मार्क को पहले सीधा करके फिर ढाई इंच इसमें लूजिंग रखेंगे। यहाँ से अगर फिटिंग पैंट है तो आप सवा दो भी रख सकते हैं। मोहरी में हमने एक इंच रखा है और घुटने की तरफ एक सवा इंच में मार्क लगा देंगे। इस तरह से हमें शेप देना है, इसलिए हमें घुटने में सवा इंच रखा है। इस तरह से हमें इसमें ड्राइंग करनी है। यहाँ पर भी हम थोड़ा राउंड दे देंगे।
यहाँ से दोस्तों हम डेढ़ इंच को बैक ऊपर उठा लेंगे और इस वाले मार्क को भी हम सीधा कर लेंगे। ये दोस्तों हमारी ड्राइंग कंप्लीट हो चुकी है, इसको भी हम काट लेंगे।